हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सबों का मेरे YouTube channel C V RAMAN ACADEMY पे। हम लोग आज 2019 यानी 2019 के फिजिक्स के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को करने वाले हैं। इससे पहले हम लोगों ने मॉडल सेट, केमिस्ट्री का मॉडल सेट, फिजिक्स का मॉडल सेट जो 2023 में आया हुआ है, फिर आप लोगों के लिए क्वेश्चन बैंक 2014 से लेकर के आज हम 2019 तक पहुंच गए हैं। इसके बाद और दो वीडियोस के बाद फिजिक्स के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपके ख़त्म भी हो जाएंगे। फिर हम लोग केमिस्ट्री, फिर हम आपके लिए केमिस्ट्री के, अ, क्वेश्चन बैंक को स्टार्ट कर देंगे। तो बाबू आप लोगों को हम उतना दिन से पढ़ा रहे हैं, तो आप लोगों का थोड़ा सा भी अगर मेरे वीडियो से आपको मदद मिलता है या फिर आप सीख पाते हो, आपका मन बैठ रहा है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में, तो कम से कम आप लोग मेरे एनर्जी को बढ़ाने के लिए कम से कम एक छोटा सा कमेंट तो कर सकते हैं। बहुत बड़ा कमेंट नहीं, कम से कम आप हमको thank you sir तो बोल सकते हैं, ताकि मेरे को एक एनर्जी मिले, एक पोटेंशियल मिले और हम आप लोगों के लिए वीडियोस बनाते रहें, है ना। हम देखते हैं कि मेरे वीडियोस पे कम से कम एक बच्चा का कमेंट्स रेगुलर आता है। वो बच्चा का नाम है बादल, वो बहुत मेहनती भी है, वो आता है चलियामा से बच्चा तो वही बच्चा का हम देखते हैं कि वही कमेंट करता है। तो जो बच्चे मेरे से खुद पढ़े हुए हैं ऑफलाइन क्लासेस में, वो वीडियोस देख रहे हैं कि नहीं मुझे ये भी पता नहीं चलता है, और शायद वे कमेंट इसलिए भी नहीं करते हैं क्योंकि वो वीडियोस देखते ही नहीं हैं। तो अगर जो बच्चे देख रहे हैं, ठीक है, वो मेरे से ऑफलाइन पढ़े हैं या ना पढ़े हैं, अगर देख रहे हैं, आप लोगों को मेरे से मदद मिलता है तो कम से कम एटलीस्ट आप मेरे को thank you sir बोल सकते हैं, ताकि मेरे को एक एनर्जी मिले, है ना। तो चलिए बातें लंबा नहीं करते हैं, कोई बात नहीं, अगर आप, अ, मेरे को नहीं बोलना चाहते हैं तो उसके ऊपर भी कोई नहीं। हम आप लोगों को ये प्रॉमिस कर चुके हैं कि आप लोगों को ये फिजिक्स का फिर केमिस्ट्री का, अ, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो भी है क्वेश्चन बैंक में वो आपको सॉल्व सॉल्यूशन करके देंगे। तो आपको अगर मदद मिल रहा है और अगर आप देख रहे हैं तो पक्का आपको मदद ज़रूर मिलेगा, क्योंकि हम एकदम डिटेल्स में आपको बता रहे हैं। तो ज़्यादा बातें नहीं करते हैं, चलिए तो 2019 के क्वेश्चंस को कर देते हैं सॉल्व, है ना। आपको बता दें कि ये 2019 वो साल है जिस साल मैंने अपना एग्ज़ाम दिया था 12 क्लास का। 12वीं का एग्ज़ाम दे करके मैंने इस ईयर पास आउट हुआ हूँ, ठीक है। तो इसमें जो आपको बहुत सारे न्यूमेरिकल्स देखने को मिलेंगे, आपका माथापच्ची भी होगा, इसमें बहुत सारे कॉन्सेप्ट भी मिलेंगे आपको। तो चलिए यहाँ पे, अ, स्टार्ट कर लेते हैं, तो फिर वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। चलिए फिर पहला क्वेश्चन देखिए आप क्या बोला जा रहा है कि two point charges plus three microcoulomb and plus four microcoulomb, micro समझ रहे हैं ना, अगर माइक्रो को हम कुलम में चेंज करेंगे तो इसको भी मेरे को ten to the power minus six से इंटू करना पड़ेगा और इसको भी हमको ten to the power minus six से इंटू करना पड़ेगा। Repel each other with a force of ten newton, ठीक है। मतलब दो चार्ज है, पॉइंट चार्ज, एक का ये चार्ज है, एक का ये चार्ज है, और दोनों एक दूसरे को रिपल कर रहे हैं। रिपल करना भी चाहिए, कितना फोर्स से कर रहे हैं, टेन न्यूटन से, और रिपल करना भी चाहिए। देखिए ये भी पॉजिटिव का है और ये भी पॉजिटिव का, तो प्लस प्लस रिपल करते ही हैं। फिर क्या बोला जा रहा है वो सुनिए कि if each is given an additional charge of minus सिक्स माइक्रोकुलम। ये सिक्स माइक्रोकुलम नहीं है, इसके आगे यहाँ पे देखिए माइनस भी लगा हुआ है, ठीक है। तो दोनों को, ये प्लस थ्री माइक्रोकुलम है ना, इसको भी हम कितना चार्ज दे देंगे एक्स्ट्रा, एडिशनल कितना देंगे, माइनस सिक्स माइक्रोकुलम का, और इसको भी हम एडिशनल कितना देंगे, माइनस सिक्स माइक्रोकुलम का। अब आप खुद सोचिए कि इसके पास तो प्लस थ्री था, जब हम इसको माइनस सिक्स दे देंगे तो इसका चार्ज कितना हो जाएगा, प्लस थ्री था, माइनस सिक्स दे देंगे तो माइनस थ्री माइक्रोकुलम बनेगा ये। और ये प्लस फोर का था, इसको भी अगर हम माइनस सिक्स दे देते हैं, माइनस सिक्स अगर हम इसको भी देते हैं तो ये बन जाएगा माइनस टू माइक्रोकुलम का, मतलब ये बन जाएगा माइनस थ्री का, ये बन जाएगा माइनस टू का। तो अब सोचिए कि चार्ज बदल गया तो उन लोगों में जो फोर्स लग रहा था, पहले कितना लग रहा था, दस न्यूटन का, बाद में जब हम एडिशनल दे देंगे, उसमें एडिशनल चार्ज को ऐड करेंगे तो फोर्स भी तो न्यू लगेगा। तो वही हम लोग को निकालना है कि न्यू फोर्स कितना होगा। तो आप ध्यान से देखिए इसको ना, सवाल बहुत बढ़िया है देखिए, है ना। तो यहाँ पे देखिए न्यूमेरिकल्स, इस टाइप के न्यूमेरिकल्स अभी तक आपको नहीं देखने को मिले थे, 2019 में मिल चुके हैं। देखिए यहाँ पे कैसे बनेगा इसका। तो ये देखिए, मान लेते हैं कि एक मेरा चार्ज है क्यू वन, एक क्यू टू, कितना करके बोला गया कि एक चार्ज है आपका प्लस थ्री माइक्रोकुलम, दूसरा कितना है प्लस फोर माइक्रोकुलम, ठीक है। और इन दोनों में बल कितना लग रहा है, दोनों एक दूसरे को रिपेल कर रहे हैं, कितना फोर्स है, दस न्यूटन का। हम लिख दिए फोर्स लग रहा है दस न्यूटन का, लेकिन हम लोगों को क्वेश्चन में ये नहीं बताया गया कि इन दोनों के बीच में, मतलब जो दो चार्ज है पॉइंट चार्जेस के बीच में आर कितना है, आर यानी डिस्टेंस। तो सबसे पहले हम ये आर को फाइंड करते हैं, फिर ही हम न्यू फोर्स निकाल पाएंगे। जो मेरे को न्यू निकालना है ना, एफ न्यू, ये हम तभी निकाल पाएंगे जब मेरे को आर के बारे में पता होगा, ठीक है। अब जानते हैं फोर्स कितना बोला गया, दस न्यूटन। अब दो चार्ज के बीच लगने वाला फोर्स, कूलम फोर्स कितना होता है, तो वो होता है, एफ का फॉर्मूला होता है K Q one Q two by R square, ten newton का टेन न्यूटन, ठीक है। के का मान हम बिठा दिए हैं nine into ten to power nine, Coulomb constant का मान ये होता है। क्यू वन का मान तो बोला गया है कितना है, प्लस थ्री माइक्रोकुलम, तो थ्री माइक्रो में चेंज करने के लिए ten to power minus six. दूसरा है आपका प्लस फोर माइक्रोकुलम, तो यहाँ पर रख दिए हैं क्यू टू के जगह पे फोर माइक्रो के लिए हम गुना कर दिए हैं ten to power minus six, नीचे आर स्क्वायर का आर स्क्वायर और इधर आपका टेन न्यूटन का टेन न्यूटन, ठीक है। फिर आते हैं, अब हम क्या कर रहे हैं, ये नाइन, ये थ्री और फोर को इंटू करेंगे तो आएगा एक सौ आठ। फिर यहाँ पे हम लिख दिए टेन टू पावर नाइन, ये हो गया minus six, minus six ten to the power minus twelve, नीचे आर स्क्वायर का आर स्क्वायर, यहाँ टेन का टेन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब हम यहाँ से कर दे क्या कर देंगे, यहाँ पे देखिए एक सौ आठ को एक सौ आठ निकाल दिए हैं, नीचे रख दिए, फिर टेन टू पावर नाइन और ten to power minus twelve, तो इन दोनों में से कितना आएगा, तो नाइन और माइनस ट्वेल्व को करने जाएंगे तो ये माइनस थ्री आएगा, ठीक है। नीचे आर स्क्वायर का आर स्क्वायर, यहाँ आएगा टेन टेन न्यूटन। अब हमको आर स्क्वायर चाहिए तो हम इसको इधर ले जाएंगे, इसको इधर ले आएंगे, मतलब आर स्क्वायर बराबर क्या होगा मेरा, एक सौ आठ into ten to power minus three, और ये इधर जाएगा और ये इधर आएगा और नीचे आएगा आपका टेन, ठीक है। अब टेन का पावर कितना, वन, ये ऊपर चला जाएगा तो फिर माइनस, तो माइनस थ्री यहाँ पे ऑलरेडी है और एक ठो और जाएगा तो कितना आएगा, माइनस फोर। तो आपको आर स्क्वायर यहाँ पे मिल गया, कितना आया, एक सौ आठ into ten to the power minus four. ये अगर हो गया तो इसके बाद ही हम किसको निकालेंगे, न्यू फोर्स को। अब न्यू फोर्स निकालना कब है, तो न्यू फोर्स हमको तब निकालना है जब क्यू वन को हम एक्स्ट्रा कितना देंगे, तो माइनस सिक्स माइक्रोकुलम, और क्यू टू को भी हम एक्स्ट्रा कितना देंगे, तो क्यू टू को भी हम एक्स्ट्रा देंगे माइनस सिक्स माइक्रोकुलम। अब आप खुद सोचिए, इसके पास प्लस थ्री था, जब हम इसको माइनस सिक्स दे दिए तो इसके पास क्या बन गया, क्यू वन कितना बन जाएगा, प्लस थ्री था, माइनस सिक्स दे दिए, मतलब क्यू वन बन जाएगा आपका, क्यू वन बन जाएगा आपका माइनस थ्री, माइक्रोकुलम। और ये सोचिए ये तो प्लस फोर था, इसको हम दे दिए माइनस सिक्स, तो ये बन जाएगा आपका माइनस टू माइक्रोकुलम, मतलब क्यू वन के जगह पे माइनस थ्री और क्यू टू के जगह पे माइनस टू। रीज़न क्या है कि हम उसको एक्स्ट्रा कितना दे रहे हैं, माइनस सिक्स माइक्रोकुलम करके। अगर हमको न्यू फोर्स चाहिए तो फॉर्मूला तो वही फोर्स का formula K Q one Q two by R square. K तो कूलम कांस्टेंट है, नहीं बदलेगा, nine into ten to power nine. Q one कितना बन गया, उसको माइनस सिक्स दे दिए तो क्यू वन बन जाएगा माइनस थ्री, और माइक्रो के लिए हम गुना कर देंगे ten to the power minus six, समझ रहे हैं आप। फिर आप क्यू टू देखिए, क्यू टू, क्यू टू को भी दे दिए हैं तो ये वाला क्यू टू था आपको, और क्यू टू को देने पर कितना बनेगा माइनस टू माइक्रोकुलम, तो क्यू टू के जगह पे हम बिठा देंगे यहाँ पे माइनस टू और microcoulomb ten to power minus six. R का मान तो ये आ चुका है एक सौ आठ into ten to power minus four, है ना। अब हम क्या करेंगे यहाँ पे देखिए, अब नाइन थ्री और टू को अगर इंटू करते हैं तो आएगा फिफ्टी फोर, और ये माइनस माइनस तो हो जाएगा प्लस, सही है, माइनस माइनस प्लस, मतलब नौ तीन और छः दो को अगर गुना कर देंगे तो आएगा चौवन आपका। फिर टेन टू पावर नाइन का नाइन, फिर ये माइनस सिक्स और ये माइनस सिक्स कितना आएगा ten to power minus twelve. अब नाइन और माइनस ट्वेल्व में कितना आएगा तो वो आएगा आपका, हम लिख दे रहे हैं यहाँ पे बना हुआ नहीं है, ये आपका fifty four into ten to the power minus three आएगा, यहाँ पे आएगा एक सौ आठ into ten to the power minus four. अब अगर हम इसको काटेंगे तो यहाँ से कट जाएगा, ये माइनस थ्री था, ये माइनस फोर था, तो कितना बचेगा, सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे माइनस वन बचेगा, यहाँ पे ten to power minus one, minus three तो माइनस फोर है यहाँ पे, तो एक तीन कट जाएगा, माइनस वन बचेगा। यहाँ पे इसको काटेंगे तो ये आएगा वन से कट जाएगा और ये टू से, मतलब यहाँ पे क्या बचेगा वो देखिए, यहाँ पे बचेगा आपका, यहाँ पे ऊपर में कुछ नहीं, मतलब वन बचेगा, नीचे आएगा टू और ten to the power minus one, सही है। अब ये ऊपर अगर चल जाएगा, टेन का पावर ऊपर चल जाएगा तो ये बन जाएगा आपका टेन का पावर वन सिर्फ और सिर्फ प्लस में। अब one by two, one by two कितना होगा तो वो होगा ज़ीरो पॉइंट फाइव। अब सोचिए ज़ीरो पॉइंट फाइव को अगर हम टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो पॉइंट हट जाएगा, कितना आएगा पाँच न्यूटन। तो जो आपको न्यू फोर्स आएगा वो होगा पाँच न्यूटन। कैसे हम किए हैं उसके लिए आप स्क्रीनशॉट लीजिए और ध्यान से एक बार देखिए तो आपको खुद ब खुद समझ में आने लगेगा, ठीक है। वीडियोज़ लंबा बनेंगे, ये वीडियोज़ आपको बता देना कि ये वीडियो लंबा बनेगा, आप इस टू एक्स की स्पीड से देख सकते हैं अगर आपको सिर्फ और सिर्फ आंसर जानना है तो, ठीक है। और अगर आपको पढ़ना है सीखना तो आप आराम से मेरे साथ चलिए, ये वीडियो लंबा होगा जरूर, लेकिन कॉन्सेप्ट भी बहुत बढ़िया मिलेगा यहाँ पे, क्योंकि टफ क्वेश्चन था 2019 में, तो आपको सीखना है इसमें, ठीक है। तो अब नेक्स्ट सवाल पे आते हैं, इसका आंसर तो होगा ऑप्शन नंबर सी पाँच न्यूटन। नेक्स्ट सवाल देखिए, इस सवाल पे इतने सारे बच्चे गलती करते हैं, मैंने ऑफलाइन क्लास में भी बच्चों को देखा, वो वैसे ही किए हैं, हम उनको बताए नहीं है। अगर वो देख रहे हैं मेरे बच्चे जो मेरे से ऑफलाइन पढ़े हैं वो तो देखें। यहाँ पे सवाल क्या है, two copper wires of length L and two L have radii R and two R respectively, the ratio of their specific resistance. किसका रेशियो पूछा है तो स्पेसिफिक रेजिस्टेंस का। बोला क्या गया कि दो लेंथ है कॉपर का, दो वायर है, सॉरी दो वायर है, मतलब दो तार है कॉपर का, एक वा-, एक कॉपर तार का लंबाई है एल का, दूसरे तार, दूसरे कॉपर वायर का लेंथ जो है वो है आपका टू एल का, एक का है एल और एक का लंबाई है टू एल, एक का त्रिज्या है स्मॉल are और एक का त्रिज्या है टू are, ठीक है, रेडियस। तो उन लोगों का जो रेशियो होगा, किसका रेशियो, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस, और स्पेसिफिक रेजिस्टेंस को हम रेजिस्टिविटी रो के नाम से भी जानते हैं। अब आप इतना तो कंफर्म है कि रो जो होता है, अगर यहाँ पे कॉपर है, कॉपर मतलब जो दो कॉपर तार हैं तो, तो कॉपर तार में रेजिस्टिविटी जो होता है वो तो कांस्टेंट होता है। अगर हम तार को चेंज नहीं करेंगे तो उसका रेजिस्टिविटी भी चेंज नहीं होगा, वो तो कांस्टेंट रहता है ना। आप यहाँ पे देखिए, बोला गया एक तार है, इसका लेंथ है एल और रेडियस कितना बोला गया आर का, और एक तार है, एक का लंब, उसका लंबाई कितना टू एल, मतलब इसका दो गुना है, और उसका त्रिज्या भी कितना है दो गुना है। तो हमको पूछा गया स्पेसिफिक रेजिस्टेंस, जिसको हम रेजिस्टिविटी बोलते हैं, डिनोट करते हैं रो से, ये होता क्या है? तो ये होता है resistance offered by unit length and unit cross section area of a wire, है ना। आप ये पढ़े हैं, आप समझे हैं, टीचर का मजा जरूर लीजिएगा इसमें, आप टीचर आपको जरूर पढ़ाएंगे स्पेसिफिक रेजिस्टेंस के बारे में। और हम आप जानते भी हैं कि स्पेसिफिक रेजिस्टेंस जो होता है वो डिपेंड किस पे करता है, मेन ये है, तो it depends upon the nature of the material. ये मटेरियल पे डिपेंड करता है, उसके लंबाई पे नहीं कि ये अगर कम लंबा है, ये ज़्यादा लंबा है, ये कम मोटा है, ज़्यादा मोटा है, तो उसके लिए रो जो होगा वो अलग-अलग होगा, ऐसा नहीं। रो कांस्टेंट होता है, इसको हम रेजिस्टिविटी बोलते हैं। और रो में, रो अगर दोनों मटेरियल सेम है, देखिए ये भी कॉपर का ही है, ये भी कॉपर का ही है, इसका मतलब इन दोनों का रेजिस्टिविटी जो होगा वो चेंज नहीं होगा। और अगर इन लोगों का रेजिस्टिविटी चेंज नहीं होगा, इसका मतलब इसका भी रो क्या होगा, सेम होगा रो, इसका भी रेजिस्टिविटी स्पेसिफिक रेजिस्टेंस क्या आएगा, रो का। अब इन दोनों को अगर हम अनुपात करेंगे, दोनों अगर समान है तो रो को रो से अनुपात करने पे आपको क्या मिलने वाला, तो वन बाय वन, यानी वन अनुपात वन, ये होगा इसका आंसर, सही आंसर, सही है, ये इसका सही आंसर होगा वन अनुपात वन, ऑप्शन नंबर सी। यहाँ पे स्पेसिफिक रेजिस्टेंस बोला है, आप क्वेश्चन ध्यान से पढ़िए। अगर स्पेसिफिक ना बोल करके सिर्फ और सिर्फ रेजिस्टेंस बोलता तो आप ये फॉर्मूला लगा कर निकाल सकते थे, आर बराबर रो एल बाई ए से। यहाँ पे तो आपको कोई फॉर्मूला लगाना ही नहीं है, क्योंकि किसका पूछा गया, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस, और स्पेसिफिक रेजिस्टेंस चेंज नहीं होगा क्योंकि दोनों तार किसका है, कॉपर का ही है, कॉपर यानी सेम मटेरियल, और सेम मटेरियल पे स्पेसिफिक रेजिस्टेंस जो रेजिस्टिविटी होगा वो समान होगा। ऑप्शन आपका वन अनुपात वन निकल करके आएगा। नेक्स्ट सवाल, ये सवाल भी देखिए बढ़िया बढ़िया सवाल है, आप समझ रहे हैं कि यहाँ पे आपको अपना दिमाग देना है, कंसंट्रेशन भी देना है। नेक्स्ट सवाल देखिए, बोलता है a uniform wire of resistance R is cut into n equal parts, these parts are then connected in parallel with each other, the equivalent resistance of the combination is. मतलब एक तार है, उसका प्रतिरोध आर का है, हमको उसको बराबर एन भागों में काटना है, एन इक्वल भागों में काटना है। एक ता, उसी तार जिसका प्रतिरोध कितना आर का, उसको एन बराबर भागों में काट लेना है और काट के हमको जोड़ना है उसको पैरेलल में।
तब उन लोगों का इक्विवेलेंट मतलब समतुल्य प्रतिरोध कितना होगा ये पता करना है। तो आप यहाँ देखिए, मान लीजिए कि ये मेरा एक तार है, हो गया, जिसका प्रतिरोध कितना का है, तो आर का। कितने भागों में काटना है, एन भागों में काटना है। तो अगर पूरे तार का प्रतिरोध आर है, उसको हम एन बराबर भागों में काटेंगे, तो जो बराबर भागों में काटेगा पूरा तो आर प्रतिरोध का है, तो ये जो एक भाग में काट देंगे तो उसका प्रतिरोध कितना होगा, आर बाई एन। अगर आप इसको नहीं समझ रहे हैं तो आप यहाँ देखिए, मान लीजिए कि आपके पास एक तार है और इस तार का प्रतिरोध है 16 ओम। हम इसको दो बराबर भागों में काट देते हैं, तो ये देखिए कट गया, इधर एक भाग इधर एक भाग। अब आप सोचिए कि पूरा अगर 16 ओम का है तो आधा कितना होगा, 8 ओम का। 8 ओम यानी हम इसको बोल सकते हैं सोलह बाई दो, दो यानी दो यहाँ पे क्या है, जितने भागों में हम उसको काटे हैं। तो वही बोल रहे हैं, जितना प्रतिरोध है उसको अगर हम तीन भाग में काटते हैं, यहाँ पे तीन भाग में काटते तो तीन भाग में तो हम यहाँ पे सोलह से तीन भागा देते। तो यहाँ पे क्या बोला, पूरा प्रतिरोध आर का है, काटना कितना भागों में है, एन भागों में, एन बराबर भागों में। तो अगर पूरा आर है तो एन भाग में काटने पे एक भाग का प्रतिरोध कितना होगा, आर बाई एन, सबका आर बाई एन, ये भी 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 आर बाई एन। काट लेने के बाद हमको सभी को किसमें जोड़ना है, पैरेलल में। पैरेलल में जो इक्विवेलेंट, अब आपको निकालना है इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस, तो पैरेलल में इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस का फॉर्मूला क्या होता है, तो वन बाय आर इक्विवेलेंट बराबर one by R one plus one by R two dash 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 N तक। अब आर वन कितना है, तो आर बाई एन बिठा देंगे, आर वन की जगह पे R by N. R two कितना है, वो भी आर बाई एन, इसको भी रख देंगे, फिर डैश डैश एन तक। अब यहाँ पे एन ऊपर चल जाएगा तो यह होगा एन बाई are, यहाँ पर भी एन ऊपर चल जाएगा, यह होगा N by R dash dash N तक। यहाँ पे देखिए कॉमन कौन, एलसीएम कौन जाएगा, आर का, तो ऊपर में कौन बच रहा है, एन, यहाँ पर भी कौन बचेगा, एन। इस प्रकार से एन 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 जुड़ जाएगा एन तक, एन तक जुड़ेंगे। अब अगर हम एन को जोड़ेंगे एन तक तो क्या हम इसको बोल सकते हैं एन स्क्वायर बाय are. आप सोच रहे हैं एक चीज़ को अगर उसके एन तक जोड़ा जाए, जैसे आप दो को जोड़ोगे दो बार तो दो प्लस दो कितना आएगा, चार। आप जोड़ोगे तीन को तीन बार तो थ्री प्लस थ्री कितना आएगा, नौ। तो सिंपल में हम नहीं, अब अगर मान लो आप चार को जोड़ोगे चार बार तो चार प्लस चार प्लस चार कितना आएगा, सोलह आएगा। तो सिंपल में ये तो बोल सकते हैं दो को दो बार जोड़ने का मतलब चार आर मतलब दो का स्क्वायर, तीन को तीन बार जोड़ेंगे तो तीन का स्क्वायर, चार को चार बार जोड़ेंगे तो चार का स्क्वायर। तो उसी प्रकार से एन को एन बार जोड़ेंगे तो एन स्क्वायर बाय are. अब ये आर इक्विवेलेंट ऊपर नीचे करेंगे इसको, तो इसको भी मेरे को ऊपर नीचे करना पड़ेगा। तो यहाँ पे बोलिए कि आर इक्विवेलेंट कितना होगा, यहाँ पे ऊपर नीचे किए तो यहाँ पर भी ऊपर नीचे, मतलब ये हो जाएगा आपका R by N square, R by N square. अब ये देखिए कौन सा ऑप्शन है आपका, तो यहाँ पे तो ऑप्शन नहीं है, ऑप्शन हम पलट दे रहे हैं। आप देखिए यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा, ये रहा आपका ऑप्शन ए नंबर। नेक्स्ट सवाल, A proton enters a uniform magnetic field of 5 Tesla with velocity 4 into 10 to the power 8 meter per second at right angle to the Field. The magnetic force acting on the proton is charge on an proton equals to 1.6 into ten to the power minus nineteen coulomb. क्या करना है कि एक प्रोटॉन क्या हो रहा है कि मैग्नेटिक फील्ड में घुस रहा है, कितना वेलोसिटी भी दे दिया गया है उसको, और वो 90 डिग्री में घुस रहा है राइट एंगल के साथ। तो हमको मैग्नेटिक फोर्स चाहिए। तो मैग्नेटिक फोर्स का फॉर्मूला हम आपको बता चुके थे जब आपको लॉरेंज फोर्स के बारे में पढ़ाए थे, मॉडल सेट में क्वेश्चन भी था, हम आपको बोल रहे हैं नोट्स आपको देते चलते हैं हम। अगर आप मेरे को ध्यान से देख रहे हैं, ध्यान से पढ़ रहे हैं मेरा नोट्स, तो पक्का जो होगा आपको बहुत अच्छे मार्क्स मिलने वाले हैं इस बार ऑब्जेक्टिव में। तो आप देखिए यहाँ पे, तो मैग्नेटिक फोर्स का फॉर्मूला होता है F equals to Q V B sine theta, ये फॉर्मूला था, जहाँ पे क्यू क्या है, चार्ज। अब चार्ज आपको दे दिया है 1.6 point six into ten to power minus nineteen, देख सकते हैं यहाँ पे ये वाला। बी मैग्नेटिक फील्ड दे दिया है 5 टेस्ला का, मैग्नेटिक फील्ड 5 टेस्ला। भी यानी वेलोसिटी कितना दिया है, तो 4 into ten to the power eight metre per second, तो बिठा देंगे हम भी के जगह पे 4 into ten to power metre eight metre per second. Sine theta, theta कितना है, राइट एंगल बोला तो 90 होगा। समझ रहे हैं, क्यू का मान ये वाला, बी का मान 5, वी का मान ये वाला और थीटा का मान 90 वाला। अब हम करने जाएंगे इसको, यहाँ पे देखिए, अगर हम ये 1.6 को 1.6 हमने उतार दिए हैं, 5 को 4 से गुना करेंगे तो 5 4 में 20 आएगा, टेन टू पावर उन्नीस को हम यहाँ रख दिए हैं, ten to power minus nineteen को यहाँ पे। अब यहाँ पे देखिए टेन टू पावर एट को भी हम यहाँ रख दिए हैं, और साइन नब्बे का मान 1, हम किसको गुना किए, चार, पाँच को और चार को, और चार पाँच में कितना आया, 20 आया, ठीक है। अब हम अगर इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो वो आएगा आपका 32, ठीक है। 1.6 और 20 को गुना करेंगे तो 32। अब यहाँ पे देखिए ten to power minus nineteen है और यहाँ पे है टेन टू पावर एट, तो माइनस उन्नीस से आठ अगर चल जाए तो बचेगा माइनस ग्यारह। तो अब देखते हैं ऐसा ऑप्शन कहाँ पे है, माइनस इलेवन वाला। अब ऑप्शन देखोगे तो ऑप्शन में ये माइनस थर्टीन का है, ये माइनस थर्टीन का है, ये माइनस पंद्रह है, माइनस इलेवन का है, लेकिन ये ऑप्शन गलत है क्योंकि आप देख सकते हैं यहाँ पे दे दिया थ्री पॉइंट टू और ten to the power minus eleven, जबकि आना कितना चाहिए thirty two into ten to the power minus eleven. अगर यहाँ पे ये पॉइंट नहीं होता तो ऑप्शन बी आपका सही होता। आप देख रहे हैं कि हम यहाँ पे आंसर को मिटाए इसलिए रखते हैं क्योंकि ऑप्शन सब सही नहीं रहता है। आपको बता दें यहाँ पे आंसर बी होगा। हम ऑप्शन इसलिए मिटा देते ताकि वही ऑप्शन देख के बच्चा पार ना करे वीडियो को, ऑप्शन सही नहीं रहता है, ठीक है। नेक्स्ट सवाल, The phase difference between current and voltage in AC circuit containing inductance only is। ये तो हम आपको नोट्स भी दे चुके हैं, बता भी चुके हैं मॉडल सेट में। अभी आपको यहाँ पे इंडक्टेंस का पूछा है, अगर यहाँ पे सिर्फ रेजिस्टेंस का पूछ सकता है आपको, कैपेसिटेंस का पूछ सकता है आपको। मॉडल सेट में शायद हमको कैपेसिटेंस देखने को मिला था, यहाँ पे क्या देखने को मिल रहा है, इंडक्टेंस। तो अगर सिर्फ और सिर्फ कोई ऐसी सर्किट में इंडक्टेंस जुड़ा रहे तो वहाँ पे जो आपको फेज डिफरेंस देखने को मिलता है करंट और वोल्टेज के ऊपर, वो होता है 90 का। अगर सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे रेजिस्टेंस होता तो वो ज़ीरो होता, कैपेसिटेंस होता तो वो भी 90 ही होता, ठीक है। ये हम आपको इसके ऊपर नोट्स भी दे चुके हैं, तो इसका आंसर तो सिंपली 90 होने वाला है। नेक्स्ट सवाल क्या बोलता है, if V G comma V X and V M are speed of Gamma rays, X-ray and microwaves. मतलब ये वाला गामा का है, ये एक्स का है और ये माइक्रो का है रेस्पेक्टिवली इन वैक्यूम। Then ये सबके सब स्पीड दिए हुए हैं। तो सबसे पहले एक्सरे, गामा रे और माइक्रोवेव है क्या? तो ये आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है। अब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का स्पीड होता है वैक्यूम में three into ten to the power eight metre per second, और ये कांस्टेंट है, किसी भी वेव के लिए नहीं बदलता, गामा के लिए भी नहीं, एक्स के लिए भी नहीं, और माइक्रो के लिए भी नहीं, इंफ्रारेड के लिए भी नहीं, विजिबल रे के लिए भी नहीं, रेडियो वेव के लिए भी नहीं, है ना। तो किसी के लिए नहीं बदलेगा, सबका स्पीड क्या रहेगा, बराबर रहेगा। उसका ऑप्शन है ए। ठीक है, बदलता कौन है तो वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी। जिसका वेवलेंथ ज़्यादा होगा उसका फ्रीक्वेंसी कम होगा, ताकि उसका स्पीड क्या रहे, कांस्टेंट रहे। जो मेरे से पढ़े हैं ये सवाल आप लोग को समझने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए, सब कुछ आपको हम पढ़ा चुके हैं, बता चुके हैं, तो आप मज़े से पढ़िए। ठीक है, नेक्स्ट सवाल देखते हैं। ये सवाल का भी आपको आंसर पता होना चाहिए। क्या बोला जा रहा है कि in an astronomical telescope focal length of two lenses are, जान रहे हैं कि टेलीस्कोप में दो लेंथ होते हैं, एक को हम ऑब्जेक्टिव बोलते हैं, एक को हम आईपीस बोलते हैं। तो एक का फोकल लेंथ है 0.3 मीटर, दूसरे का है 0.05 metre. In normal adjustment the distance between them is. तो टेलीस्कोप में हम आपको नोट्स पहले भी दिए हुए हैं, अभी भी देखिए। टेलीस्कोप का जो मैग्निफिकेशन होता है वो होता है F O by F E, जहाँ पे ऑब्जेक्टिव का ये फोकल लेंथ है या आईपीस का, और उसका जो लेंथ होता है, डिस्टेंस होता है, वो होता है F E, F O plus F E. तो आपको एक का फोकल लेंथ कितना दिया हुआ है 0.3, दूसरे का कितना दिया हुआ है 0.05, ऐड करेंगे कितना आएगा 0.35। अगर आपको पूछता कि मैग्निफिकेशन, तब आपको डायरेक्ट दोनों को क्या करते हैं, आप इन दोनों को डिवाइड करते हैं। तो अभी तो आपका आंसर होगा 0.35, आपको मैग्निफिकेशन भी पूछ सकता है। तो ये कितना आसान था, ये जो होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट सवाल, which of the following phenomena shows that light is a transverse wave. आप समझ रहे हैं ट्रांसवर्स वेव हम उसे बोलते हैं जिसमें vibration of the particles is perpendicular to the propagation of the wave. मतलब अगर पार्टिकल्स किसी वेव में वाइब्रेट ऊपर नीचे कर रहे हैं, ऐसे ऐसे एस एच एम कर रहे हैं ऊपर नीचे, और अगर वेव आपका इस दिशा में जा रहा है तो उन लोगों के बीच में एंगल कितना 90 डिग्री का, तो हम उसको बोलते हैं ट्रांसवर्स वेव। ठीक है, 90 डिग्री होना चाहिए डायरेक्शन के साथ उसका वाइब्रेशन। अब लाइट जो है, अब लाइट एक प्रकार का इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है। अब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में पार्टिकल्स वाइब्रेट नहीं करते हैं, कौन करते हैं, electric field and magnetic field. और electric field and magnetic field किस डायरेक्शन में होते हैं, आपस में परपेंडिकुलर होते हैं। जो मेरे से पढ़े हुए देखिए सब आपके पढ़ाया हुआ सवाल है, तो आपको बताना है कि इनमें से कौन घटना से हमको ये पता चलता है कि लाइट के पास एक ट्रांसवर्स नेचर है या फिर वो ट्रांसवर्स वेव है। डायफ्रैक्शन, रिफ्रैक्शन, पोलराइजेशन और इंटरफेरेंस। तो इसका सही आंसर जो होगा वो पोलराइजेशन होगा। कैसे होगा वो आप देखिए। पोलराइजेशन में होता क्या है, तो अनपोलराइज लाइट को हम करते हैं पोलराइज।
अब अनपोलराइज लाइट हम किसे बोलते हैं, जिसमें इलेक्ट्रिक फील्ड मैग्नेटिक फील्ड जो होता है उसका डायरेक्शन जो होता है वो रैंडम होता है, और पोलराइज करने पे उसका डायरेक्शन वो सजता है यूनि डायरेक्शन में, या फिर हम उसको बोलेंगे वो परपेंडिकुलर डायरेक्शन में सजता है। तो उसका ट्रांसवर्स वेव दिखाने का घटना हम पोलराइजेशन से उसको समझ सकते हैं। इसका आंसर पोलराइजेशन होगा। नेक्स्ट सवाल, in an photo electric experiment if both the intensity and frequency of the incident light are doubled then saturation photo electric current. Photo electric experiment में आप जान ही रहे हैं कि लाइट आता है, एक मेटल प्लेट पे गिरता है और वहाँ से इलेक्ट्रॉन्स बाहर निकलते हैं। अब अगर हम लाइट का इंटेंसिटी और फ्रीक्वेंसी को डबल करेंगे तो जो इलेक्ट्रॉन्स बाहर निकलेंगे उसी से मेरा करंट भी बनता है, उसको हम फोटो इलेक्ट्रिक करंट बोलते हैं, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स एक चार्ज है और चार्ज चलेगा तो करंट बनेगा। तो अगर जो लाइट उस पर गिरेगा उसी का इंटेंसिटी हम डबल करेंगे तो इलेक्ट्रॉन्स तो जल्दी निकलेंगे, ज़्यादा निकलेंगे, और अगर इलेक्ट्रॉन्स ज़्यादा निकलेंगे इसका मतलब फोटो इलेक्ट्रिक करंट भी क्या होगा, ज़्यादा निकलेगा। तो अगर हम इंटेंसिटी डबल करने वाले हैं तो उसका फोटो इलेक्ट्रिक करंट भी क्या होगा, डबल होगा। नेक्स्ट सवाल, ये सवाल तो आपको मॉडल सेट में भी देखने को मिल चुका है कि which spectral series of the hydrogen spectrum lies in the visible region of electromagnetic spectrum. तो कौन विजिबल में होता है, आंसर है बालमेर। नेक्स्ट सवाल, इसके ऊपर एक नोट देखिए कि if the radius of the first orbit of hydrogen atom is 5.3 into ten to the power minus eleven metre then the radius of the second orbit is. आप ये जरूर याद रखोगे, ये देखिए हाइड्रोजन एटम में जो हम रेडियस निकालते हैं सभी ऑर्बिट के लिए उसका फॉर्मूला ये है आर एन, जहाँ पे एन क्या क्या है, अगर आप एन का वैल्यू वन लोगे तो वो फर्स्ट ऑर्बिट, टू लेने पे सेकेंड ऑर्बिट, थ्री लेने पे थर्ड ऑर्बिट, जो भी जैसे इस प्रकार आगे बढ़ेंगे। एन यहाँ पे ऑर्बिट को दर्शा रहा है, आर वन का मतलब है फर्स्ट ऑर्बिट का, और एन आप समझ रहे हो ये किसको दर्शा रहा है, ऑर्बिट को। तो हमको अभी निकालने किसका बोला, तो सेकेंड ऑर्बिट का। आप क्वेश्चन देख सकते हैं यहाँ पे पूछा किसका गया, तो सेकेंड ऑर्बिट, तो मतलब एन के जगह पे हम टू रखेंगे। अब आर वन फर्स्ट ऑर्बिट का तो मान आपको दे ही दिया गया है, कितना दिया गया है, तो ये वाला five point three into ten to power minus eleven, तो हम यहाँ बिठा देंगे आर वन का मान five point three into ten to power minus eleven. N कितना है सेकेंड ऑर्बिट के लिए, तो टू का स्क्वायर, तो टू का स्क्वायर कितना होगा फोर, और फोर को अगर हम फाइव पॉइंट थ्री से करेंगे इंटू फोर को अगर हम फाइव पॉइंट थ्री से करेंगे इंटू तो आएगा ट्वेंटी वन पॉइंट टू, और ten to the power minus eleven का ten to the power minus eleven. अब अगर हम इस पॉइंट को आगे ले जाएंगे तो वहाँ से एक टेन तो कम हो जाएगा, ये होगा आगे अगर इसको ले जाते हैं तो यहाँ पे ten to power minus eleven की जगह पे ten to power minus ten, सही है। और माइनस टेन को हम बोलते हैं एंगस्ट्रॉम, तो ये बन जाएगा two point one two, two point one two angstrom. Option देखिए कौन सा है, तो वो आपको देखने को मिलेगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट सवाल, which one of the following has maximum penetrating power. Penetrating power को हम भेदन क्षमता बोलते हैं, ठीक है, भेदन शक्ति। मतलब मान लीजिए कि आपके पास एक पतला सा मेटल का झिल्ली है, हम उसमें से पार करेंगे एक्सरे को, अल्फा रे, सॉरी एक्सरे नहीं है, अल्फा रेज, बीटा रेज और गामा रेज। आप जान रहे हैं अल्फा बीटा गामा कहाँ से प्राप्त होते हैं? रेडियो एक्टिविटी इमिशन से। तो इसमें से सबसे ज़्यादा भेदन क्षमता कौन है? मतलब इस, इस मेटल झिल्ली से अगर हम पार करेंगे तो कौन आसानी से पार हो जाएगा? तो उसका आंसर है गामा रेज। और सबसे कम पेनिट्रेटिंग पावर किसका होता है? अल्फा का। उससे थोड़ा ज़्यादा होता है बीटा का और सबसे ज़्यादा गामा का होता है। याद जरूर रखना इसको। नेक्स्ट सवाल, when indium is doped to silicon as impurity the resulting material is. हमको पता है कि सिलिकॉन को डॉप करने पे दो प्रकार के सेमीकंडक्टर मिलते हैं, एक एन टाइप और एक पी टाइप। अब इंडियम को डॉप करना तो इंडियम ग्रुप थर्टीन का है, ग्रुप थर्टीन का, और ग्रुप थर्टीन जो होते हैं वो ट्राईवेलेंट होते हैं, और ट्राईवेलेंट को अगर हम सिलिकॉन में मिलाएंगे तो कौन से टाइप बनता है? तो P type, P type. N type कब बनेगा? जब हम ग्रुप फिफ्टीन मिलाएंगे, यानी पेंटावेलेंट। आप इसको भी याद रखोगे। नेक्स्ट सवाल, लास्ट सवाल, फोटोडायोड फंक्शन इन, फोटोडायोड जो कार्य करता है वो कौन से, ये जो ऑप्शन दिया गया वो कौन से बेसिस पे काम करता है? तो जो फोटोडायोड होता है, फोटोडायोड आप देख भी सकते हैं, आजकल तो नोट गिनने के लिए एक मशीन आता है, आप उसमें नोट रख दो, खटखट खटखट आएगा और नोट आपको गिन जाएगा। तो नोट जो, वो जो काउंटर होता है, काउंटिंग मशीन जो होते हैं वो फोटोडायोड से ही बने होते हैं। फोटोडायोड का प्रिंसिपल उसमें लगा होता है। और फोटोडायोड ये पढ़ा चुके हैं हम, अपने बच्चों को भी बता चुके हैं, जो नहीं जानते हैं वो जानिए कि फोटोडायोड जो होता है वो रिवर्स बायस कंडीशन पे काम करते हैं। रिवर्स बायस, फॉरवर्ड बायस भी आपको बता चुके हैं, नोट्स आपको दे चुके हैं। तो देखिए आप, ये खत्म हो गया। वीडियो हल्का सा ही लंबा बनाए, बहुत ज़्यादा नहीं। आप बढ़िया से पढ़िए, मज़ेदार से पढ़िए, आपको मार्क्स मिलेगा। भरोसा रखिए मेरे ऊपर, हम आप लोग के लिए केमिस्ट्री का भी क्वेश्चन जल्दी ही बना के देंगे। अगर आप सिर्फ आपको आंसर देखना है तो आप स्पीड से देखिए, अदरवाइज अगर आप थोड़े से कमज़ोर हैं तो नोट्स लिखते हुए आगे चलें, हम आपको कुछ ना कुछ ज़रूर बताते हैं। तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।